दोस्तों स्वागत है आप सभी का Khan gk guru चैनल में। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो यूरोपीय कंपनियों का आगमन। और दोस्तों इस टॉपिक से टोटल 70 यानी 70 MCQ क्वेश्चन करवाया जाएगा, जो कि हर एग्जाम में आ चुका है और आगे भी आएगा। और दोस्तों ये जो बुक है जिससे हम लोग पढ़ रहे हैं ये आधुनिक भारत का इतिहास है, जिसके लेखक s k pandey, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो कोई एग्जाम में ना आया हो, ठीक है। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो कौन यूरोपीय व्यापारी सर्वप्रथम भारत में आया था? चार ऑप्शन है दोस्तों, मैं डायरेक्ट आंसर बताऊंगा ताकि वीडियो लंबा ना हो, ठीक है। तो याद रखिएगा कौन यूरोपीय व्यापारी सर्वप्र-, सर्वप्रथम भारत में आया था, तो आंसर हो जाएगा पुर्तगाली, ठीक है। पहला नंबर पे आया था, दूसरा पे डच आया था, याद रखिएगा, तीसरा पे अंग्रेज आया था और चौथा पे सबसे लास्ट में फ्रांसीसी आया था। तो सीक्वेंस याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, फ्रांसीसियों का प्रभुत्व भारत में किस युद्ध के उपरांत समाप्त हो गया था? तो वांडीवास के युद्ध के समय इसका जो फ्रांसीसियों का प्रभुत्व था वो भारत में युद्ध के वांडीवास के युद्ध के उपरांत समाप्त हो गया था, याद रखिएगा। तीसरा क्वेश्चन है, अंग्रेजों के भारत आने का क्या मंतव्य था? तो अंग्रेजों का मुख्य जो लक्ष्य था वो व्यापार करना था, ठीक है, इसलिए आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन फोर है, फ्रांसीसियों की हार के प्रमुख कारणों में कौन था? तो याद रखिएगा अंग्रेजी नौसेना का सुदृढ़ होना, यानी अंग्रेजी जो नौसेना थी वो काफ़ी ताकतवर थी, इसीलिए फ्रांसीसियों की हार निश्चित हो गया, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं फाइव क्या है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, जेम्स प्रथम का राजदूत जो जहांगीर के दरबार में आया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सर थॉमस रो, याद रखिएगा। जेम्स प्रथम का राजदूत जो जहांगीर के दरबार में आया था कौन था? Sir Thomas Roe. एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स देखिए क्या है, कर्नाटक का युद्ध किस किस के बीच हुआ था? तो दोस्तों जो कर्नाटक का युद्ध हुआ था वो अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कर्नाटक का युद्ध अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए सेवन क्या है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन है, अंग्रेजों को बम्बई कैसे मिला था? ठीक है, तो अंग्रेजों, अंग्रेजों को जो बम्बई था वो विवाह में दहेज के रूप में मिला था, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए एट नंबर क्या है दोस्तों, आठवां क्वेश्चन है, वांडीवास की लड़ाई अंग्रेजों के साथ किसके संबंध के लिए महत्वपूर्ण थी? तो याद रखिएगा फ्रांसीसी, इसका आंसर हो जाएगा वांडीवास की जो लड़ाई थी वो अंग्रेजों के साथ फ्रांसीसियों के संबंध के लिए महत्वपूर्ण थी। अगला क्वेश्चन नाइन देखिए क्या, पुर्तगालियों के विरुद्ध शाहजहां ने किस नगर को घेरा था? तो हुगली नगर न, जो नगर है इसको घेरा था। यह क्वेश्चन बीपीएससी में भी आया था। दोस्तों एक भी ऐसा क्वेश्चन s k pandey बुक का नहीं मिलेगा जो आपको एग्जाम में नाम आया हो, ठीक है, तो सारा अच्छे से कीजिएगा। नेक्स्ट देखिए दसवां नंबर क्या है, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो याद रखिएगा सूरत में किया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है इलेवन, अंग्रेजों ने मद्रास का पट्टा कहाँ के शासक से प्राप्त किया था? तो चंद्रगिरी के शासक से, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई थी? सूरत में, याद रखिएगा। भारत में जो पहली फैक्ट्री है वो सूरत में स्थापित हुआ था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। यहाँ भी देखिए क्वेश्चन टेन में हमने ये भी देखा था कि अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की, तो सूरत में। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा रिपीट होता है एग्जाम में, इसीलिए इसको खास करके याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए थर्टीन क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन थर्टीन है, भारत में यूरोपीय शक्ति द्वारा अपना पहला किला कहाँ निर्मित किया गया? तो गोवा में किया गया, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। भारत में यूरोपीय शक्ति द्वारा अपना पहला किला गोवा में निर्मित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन है, यूरोपीय व्यापारियों में पुर्तगाली भारत में असफल रहे क्योंकि उनकी जो नाविक शक्ति कमजोर थी, ठीक है, याद रखिएगा। यूरोपीय व्यापारियों में पुर्तगाली भारत में क्यों असफल हो गए? क्योंकि उनकी जो नाविक शक्ति थी वो बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं फिफ्टीन क्या है, भारत में पुर्तगालियों के प्रति अरब व्यापारियों की क्या प्रतिक्रिया थी? तो अरब जो पुर्तगालियों के विरोधी थे, याद रखिएगा, अरब जो थे वो पुर्तगालियों के विरोधी थे, इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन सिक्सटीन है, भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का सबसे पहला वायसराय कौन था? तो डी अल्मीडा था, याद रखिएगा, ऑप्शन हर बार एग्जाम में आया है। भारत में पुर्तगाली साम्राज्य का पहला वायसराय डी अल्मीडा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवनटीन क्या है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो डच इंड जो डच ईस्ट इंडिया कंपनी था उसका मुख्य उद्देश्य था भारत में व्यापार का विस्तार को बढ़ावा देना, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सेवनटीन का। क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए क्या है, वास्को डी गामा का स्वागत करने वाला भारतीय शासक कौन था? तो जमोरियन था, ठीक है, जमोरियन था, याद रखिएगा, जिसने वास्को डी वास्को डी गामा का स्वागत किया था कहाँ पे? केरल के तट पे, याद रखिएगा। नेक्स्ट, भारत में ब्रिटेन की तुलना में फ्रांसीसी असफलता का कारण था अल्प राजकीय सहयोग, ठीक है, इसका आंसर था अल्प राजकीय सहयोग के कारण ही जो भारत में ब्रिटेन की तुलना में फ्रांसीसी असफलता का कारण था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए क्या है, भारत में डचों की व्यापारिक पराजय का कारण क्या था? तो भारत में डचों की व्यापारिक पराजय का कारण था दोस्तों कमजोर समुद्री शक्ति, ठीक है, तो कमजोर समुद्री शक्ति नहीं था किसके पास? डचों के पास, इसीलिए इनका भारत में जो था पराजय का एक बहुत बड़ा ये कारण बना, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेंटी वन देखिए क्या है, क्वेश्चन ट्वेंटी वन है दोस्तों, निम्नलिखित में व्यापारियों के आगमन का क्रमबद्ध कीजिए। तो पहला नंबर पे कौन आया था दोस्तों? पुर्तगाली, ठीक है, इसे फर्स्ट क्वेश्चन में ही हमने देखा था। उसके बाद कौन? तो डच, ठीक है, दूसरे नंबर पे। उसके बाद दोस्तों तो अंग्रेज, और लास्ट में सबसे है फ्रांसीसी, याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पी से पहले पुर्तगाली आया था, ठीक है, उसके बाद डी से आया था डच, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद आया था कौन? अंग्रेज यानी इंग्लिश, और उसके बाद फ्रांसीसी यानी एफ। तो पी डी ई एफ इसका शॉर्टकट शॉर्टकट भी है, ये याद रख लीजिएगा आप लोग सीक्वेंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, फ्रांसीसियों का प्राचीनतम कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? तो पौंडीचेरी में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है।
फ्रांसीसियों का प्राचीनतम कारखाना कहाँ स्थापित हुआ था? पौंडीचेरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी एवं उसके बाद बनी कंपनी का विलय कब हुआ था? 1702 में। काफ़ी ज़्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। ईस्ट इंडिया कंपनी एवं उसके बाद बनी कंपनी का विलय कब हुआ? 1702 ईस्वी में, याद रखिएगा। नेक्स्ट 24 है, अंग्रेजों का फोर्ट विलियम कहाँ जो स्थित है? तो ये कलकत्ता में स्थित है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं क्या है, द्वितीय पुर्तगाली वाणिज्यिक अभियान के नेता का नाम क्या था? तो अल्वारेज कैब्रल था, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा अल्वारेज कैब्रल। क्वेश्चन 26 है, बीजापुर के सुल्तान से गोवा को छीनने वाला प्रथम यूरोपीय कौन था? तो अल्बुकर्क था, याद रखिएगा। जो अल्बुकर्क था ये बीजापुर के सुल्तान से गोवा को छीनने वाला प्रथम यूरोपियन था। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन 27 है, भारत में सर्वप्रथम फ्रांसीसी कंपनियों किस, किसने स्थापित की थी? तो कोलबर्ट, याद रखिएगा। जो भारत में सर्वप्रथम फ्रांसीसी कंपनी को स्थापित करने वाला कौन था? कोलबर्ट था। ऑप्शन हाँ ए हो जाएगा, हर बार एग्जाम में पूछा गया है। अगला अट्ठाईस नंबर है, कोरोमंडल बंदरगाह से डचों द्वारा निर्यात की प्रमुख वस्तु क्या थी? तो वस्त्र, याद रखिएगा उस समय वस्त्र का काफ़ी ज़्यादा डिमांड था। तो कोरोमंडल बंदरगाह से डचों द्वारा निर्यात की प्रमुख वस्तु क्या थी? वस्त्र था, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों 29 है, मुगल भारत में अंग्रेजी व्यापार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण वस्तु क्या थी? तो सूती वस्त्र, ये भी याद रखिएगा। उस टाइम वस्त्र में आपको जहां ऑप्शन में दिखेगा लगा सकते हैं आप लोग टिक। तो मुगल भारत में अंग्रेजी व्यापार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण वस्तु क्या थी? सूती वस्त्र थी, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन थर्टी देखते हैं क्या है, वास्को डी गामा कालीकट किस वर्ष पहुंचा था? तो चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में पहुंचा था केरल के तट पर। और भारतीय जो राजा था वो कौन था? जमोरियन ने इसका स्वागत किया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, किसने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को बेंगोंजा की कैथरीन से विवाह में बम्बई दहेज में दिया था? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इससे पहले भी हमने देखा था, तो याद रखिएगा इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को बेंगोंजा की कैथरीन से विवाह में बम्बई दहेज में दिया था पुर्तगालियों ने, ठीक है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया था, याद रखिएगा। क्वेश्चन थर्टी टू देखिए क्या, पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार कब किया था? तो 1510 ईस्वी में अधिकार किया था पुर्तगालियों ने गोवा पे, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्या है दोस्तों, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री निम्नलिखित में से कौन सा स्थान पुर्तगालियों के अधिकार में नहीं था? तो याद रखिएगा मछलीपट्टनम। मछलीपट्टनम जो था ये पुर्तगालियों के अधिकार में नहीं था, इसके बावजूद दमन था, बसीन था और हुगली था। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर, अंग्रेजों को सुनहरा फरमान कब प्रदान किया गया था? तो 1632 ईस्वी में अंग्रेजों को सुनहरा फरमान प्रदान किया गया था। ये भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, भारत के किस क्षेत्र में डच लोगों ने अपनी प्रारंभिक फैक्ट्री स्थापित की थी? तो इसका जो आंसर हो जाएगा याद रखिएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गुजरात और बिहार, ठीक है, गुजरात और बिहार में जो था डच लोगों ने अपनी प्रारंभिक फैक्ट्री स्थापित की थी। दोस्तों ये जो s k pandey बुक है इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री के लिए कि इससे आप लोग कोई एग्जाम क्रैक कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। सारा क्वेश्चन आया हुआ है वही जो मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और दोस्तों वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी सिक्स क्या है, चार्ल्स द्वितीय द्वारा बम्बई ईस्ट इंडिया कंपनी को कब हस्तांतरित किया गया? तो 1668 ईस्वी में, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन है, निम्नलिखित में से किन स्थानों पर ईस्ट इंडिया कंपनी के शासनकाल में प्रमुख औद्योगिक केंद्र नहीं थे? तो याद रखिएगा इलाहाबाद और ग्वालियर में नहीं थे, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन थर्टी है, प्रारंभ में यूरोपीय कंपनियों की रुचि किसमें थी? तो मसाले का व्यापार में था, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। जो प्रारंभ में यूरोपीय व्यापारियों की रुचि थी वो मसाले के मसाले के में ही थी, याद रखिएगा। जो वास्को डी गामा जब आया था तो जमोरियन ने उसे पूरे नाव भर के मसाला भेंट किया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी नाइन क्या है, तो अठारहवीं सदी के अंत तक भारत के किस भाग में यूरोपीय ईसाई मिशनरीज अधिक सक्रिय थी? तो बंगाल और असम में, ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन फोर्टी, अठारहवीं शताब्दी के भारत में फ्रांसीसी कंपनी की स्थिति के बारे में निम्नलिखित में से क्या सत्य है? तो यह मुख्य रूप से सरकारी उपक्रम था, ये एक सत्य, बाकी तीन ऑप्शन गलत है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए क्या है दोस्तों, क्वेश्चन फोर्टी वन है, विलियम हॉकिंस हॉकिंस के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन असत्य है, यानी गलत पूछ रहा है इनमें से कौन है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा वह तुर्की भाषा नहीं बोल सकता था, ये गलत है, ठीक है, क्योंकि ये बोल सकता था। विलियम हॉकिंस जो थे ये तुर्की भाषा बोल सकते थे, ठीक है। इसके अलावा ये तीनों ऑप्शन सही है, जैसे आगरा में जहांगीर के दरबार में वह राजा जेम्स प्रथम द्वारा सम्राट अकबर को लिखे पत्र के साथ पहुंचा था। उसके पोत का नाम हेक्टर था, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिएगा। विलियम हॉकिंस के पोत का नाम क्या था? हेक्टर। उसका निकट पूर्व को उसे बहुत अनुभव था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या फोर्टी टू, वास्को डिगामा के कालीकट पहुंचने पर वहां के शासक की क्या प्रतिक्रिया थी? तो उसने उसका मैत्रीपूर्ण स्वागत किया, ठीक है, यानी जो मित्रता का जो हाथ बढ़ाया था उसने वास्को डिगामा के कालीकट पहुंचने पर किसने? जमोरियन ने। उसके बाद क्वेश्चन फोर्टी थ्री देखते हैं क्या है। क्वेश्चन फोर्टी थ्री है, आरंभ में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम क्या था? तो इसका नाम था the Governor and Company of Merchants of London Trading into the East Indies, ठीक है, इतना लंबा नाम था दोस्तों, the Governor and Company of Merchants of London Trading into the East Indies, ये east, British East India Company का नाम था शुरू में, ठीक है। उसको बाद में चेंज करके क्या किया गया? तो British East India Company. Question number देखते हैं फोर्टी फोर क्या है, डचों ने प्रथम व्यापारिक कोठी कहाँ स्थापित किया गया? काफी बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो पुलिकट आंसर होगा, याद रखिएगा। पुलिकट में डचों ने अपना प्रथम व्यापारिक कोठी स्थापित किया था। अगला क्वेश्चन देखिए फोर्टी फाइव क्या है, क्वेश्चन फोर्टी फाइव है, ईस्ट इंडिया कंपनी किस चीज़ का भारत से निर्यात करती थी? तो याद रखिएगा सूती कपड़ा का करता था, नील का करता था और कच्चा रेशम का करता था, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए, यानी सूती कपड़ा, नील और कच्चा रेशम का जो है ईस्ट इंडिया कंपनी भारत से निर्यात करता था, ठीक है। यहाँ काफ़ी मात्रा में ये बनाए जाते थे।
दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं 46 क्या है, फ्रांसीसी जो है राज्य में पौंडीचेरी का पूर्व विलय हो गया था, तो याद रखिएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, इसका आंसर हो जाएगा फ्रांसीसी राज्य में पौंडीचेरी का पूर्व विलय हो गया था, उपरोक्त में से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन 47 जो हर एग्जाम में पूछा गया है, भारत में पहली फ्रेंच बस्ती कहाँ स्थापित की थी? तो सूरत, सूरत में, याद रखिएगा भारत में पहली फ्रेंच बस्ती सूरत में स्थापित किया गया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए क्या है, मैच करना है। तो दोस्तों डच का क्या हो जाएगा, याद रखिएगा पुलिकट, ठीक है। फिर इंग्लिश का हो जाएगा हुगली, पुर्तगाल पुर्तगीज का हो जाएगा दोस्तों गोवा, ठीक है। और जो फ्रेंच था वो चिनसूरा, ठीक है, याद रखिएगा। तो यानी डच का कब्जा पुलिकट पर था, इंग्लिश यानी अंग्रेज का हुगली, पुर्तगीज का था गोवा पर और फ्रेंच का था चिनसूरा में, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट देखते हैं क्या है दोस्तों forty nine, forty nine question है, परवर्ती सत्रहवीं एवं प्रारंभिक अठारहवीं शताब्दियों में इंडोनेशियाई द्वीप समूह में भारतीय अफीम के निर्यात पर किसने प्रभुत्व था? तो डच ईस्ट इंडिया कंपनी का इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन 50, बंगाल के प्रमुख बंदरगाह हुगली से पुर्तगालियों को निष्कासित करने वाला मुगल बादशाह कौन था? शाहजहां, ठीक है, काफी ज्यादा एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो बंगाल का प्रमुख बंदरगाह हुगली से पुर्तगालियों को निष्कासित करने वाला जो मुगल बादशाह था वो शाहजहां था, याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन 51 है, भारत के पश्चिमी तट के निम्नलिखित में से किस स्थल पर इंग्लिश फैक्ट्री थी? तो तेलीचेरी, ठीक है, याद रखिएगा तेलीचेरी में थी भारत के पश्चिमी तट पे जो इंग्लिश फैक्ट्री थी वो तेलीचेरी में थी। क्वेश्चन 52, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित है? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए पुर्तगाल, यानी कि एस्तादो द इंडिया, ठीक है, ये सही है। इसके अलावा ये तीनों जो है ये गलत है, यानी ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। क्वेश्चन 53 है, सर्वप्रथम सूरत में किसने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी? तो अंग्रेज ने किया था, याद रखिएगा। सर्वप्रथम सूरत में अपना पहला फैक्ट्री किसने स्थापित किया? अंग्रेज ने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखिए 54 क्या है, पुर्तगालियों ने क्रमशः गोवा जीता और हरमुज खो दिया, तो ये कब? तो याद रखिएगा 1510 में इसने पुर्तगाल पुर्तगालियों ने गोवा को जीता था, लेकिन 1622 ईस्वी में हरमुज को खो भी दिया था, ठीक है। क्वेश्चन 55 है, किस निम्नलिखित यूरोपीय व्यापारिक कंपनी का पर्यवेक्षण में कासिम बाजार नगर में सत्रहवीं शताब्दी में सर्वाधिक मात्रा में रेशमी तागे का उत्पादन किया? तो डच इसका आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन 56 है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम यूरोपीय चल धातु सदृश मुद्रांतरण में रुचि ली? तो भीमजी पारेख इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। यूनिक क्वेश्चन है दोस्तों, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 57 देखते हैं क्या है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस हेतु भारत में निवेश शब्द का प्रयोग किया था? तो भारतीय वस्तुओं को खरीदने के लिए उनके बुलियन आयात को, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 58 क्या, फ्रांसीसियों ने किस संधि के द्वारा मद्रास अंग्रेजों को वापस लौटा दिया था? तो एला सापेल की संधि, जो कि सत्रह सौ उनचास ईस्वी में संपन्न हुआ था, यानी एला सापेल की संधि में फ्रांसीसियों ने जो है मद्रास अंग्रेजों को वापस लौटा दिया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है।
क्वेश्चन नंबर देखते हैं 59 क्या है, सत्रहवीं शताब्दी में भारत और जावा के बीच व्यापार का प्रभुत्व क्या था? तो डचों का था, याद रखिएगा। क्वेश्चन 60, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना का अधिकार पत्र प्रदान किया था एलिजाबेथ प्रथम ने, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 61 है, ट्रैंकुबार में प्रथम डेनिश व्यापार समझौता कायम हुआ था किस वर्ष में? तो 1620 ईस्वी में, याद रखिएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है 62, फ्रांसीसी सहायता से 1765 ईस्वी में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना हुई थी, तो डिंडीगल में, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, डिंडीगल में स्थापना हुआ था। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 63 क्या है, बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से कौन सी एक डचों द्वारा स्थापित की गई थी? तो चिनसूरा, याद रखिएगा, जो चिनसूरा है ये डचों द्वारा स्थापित किया गया था फैक्ट्री, ठीक है। तो बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से कौन सी डचों द्वारा स्थापित किया गया? तो चिनसूरा का फैक्ट्री, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चौसठ नंबर है, बंगाल का कौन सा बंदरगाह पुर्तगालियों के समय पोर्टो ग्रांडे कहा जाता था? चटगांव, याद रखिएगा चटगांव। और इस जगह से कौन जो है रिलेटेड है? तो याद रखिएगा मास्टर सूर्य सेन, ठीक है। तो बंगाल का कौन सा बंदरगाह पुर्तगालियों के समय पोर्टो ग्रांडे कहा जाता था? चटगांव को। नेक्स्ट 65 है, इंटरलोपर कौन थे दोस्तों? तो अवैध एवं अनधिकृत रूप से व्यापार करने वाले अंग्रेज व्यापारी को इंटरलोपर कहा जाता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 66 क्या है। क्वेश्चन 66 है, 1690 ईस्वी में कलकत्ता की स्थापना किसने की थी? तो जॉब चार्नॉक, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, हर एग्जाम में आया है। तो 1690 ईस्वी में कलकत्ता की स्थापना किसने किया था? जॉब चार्नॉक ने किया था। क्वेश्चन 67 है, किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब ने भारत से निष्कासित कर दिया गया था? तो सर जॉन चाइल्ड को जो है औरंगजेब ने भारत से निष्कासित कर दिया था, याद रखिएगा सर जॉन चाइल्ड को। नेक्स्ट है सिक्सटी, मद्रास की स्थापना किसने किया था? तो फ्रांसिस डे ने किया था, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन 69 है, अंग्रेजी कंपनी को किसने कहा था कि यह एक कुत्सित या नीच झगड़ालू लोगों और बेईमान व्यापारियों की कंपनी है? तो बंगाल के सूबेदार शाइस्ता खान ने कहा था, ठीक है। अंग्रेजी कंपनी को उन्होंने लूट और झगड़ालू लोगों के बेईमान व्यापारी कंपनी कहा था, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 70 क्या है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 70 है जो कि लास्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का लोकप्रिय नाम क्या था? तो जॉन कंपनी, ठीक है। इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का लोकप्रिय नाम था जॉन कंपनी। तो दोस्तों आज हमने देखा यूरोपीय कंपनी का आगमन का टोटल 70 एमसीक्यू क्वेश्चन जो हर एग्जाम में आया हुआ है और आगे भी आएगा। और ये आप लोग सिर्फ 70 क्वेश्चन करेंगे तो एग्जाम में इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, इसका गारंटी है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आएगा तो आप लोग लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।